आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
शुक्रवार को कलेक्ट्रेट स्थित धनगर महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी धनगर ने डीएम प्रभु सिंह से धनगर समाज के सर्टिफिकेट बनाने को लेकर मुलाकात की। उनका कहना था कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आदेश के बावजूद भी धनगर समाज के सर्टिफिकेट नहीं बनाए जा रहे हैं।
कलेक्ट्रेट परिषद में आप जिन लोगों को देख रहे हैं, वो सभी धनगर समाज के लोग हैं। धनगर समाज के लोग सर्टिफिकेट को लेकर पिछले कई वर्षों से मांग उठाते हुए आ रहे हैं, लेकिन यहाँ इसका समाधान नहीं हो पा रहा। इसी को लेकर शुक्रवार को धनगर महासभा के पदाधिकारी कलेक्ट्रेट स्थित डीएम दफ्तर पहुँचे। धनगर महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी धनगर ने डीएम प्रभु एन सिंह से मुलाकात कर धनगर समाज के सर्टिफिकेट बनाने की मांग की। उनका कहना था कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सात जनवरी को धनगर समाज के जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए आदेश जारी किया था, लेकिन उसके बावजूद अधिकारी द्वारा उनका जाति प्रमाण पत्र नहीं बनाया जा रहा।
आज हम डीएम साहब से मिलके आए, डीएम साहब से समय लिया था, पिछली बार दिया था तो आए ही नहीं थे, आज आए हम मिले और हमने बात, हमने अपनी बात को रखा। और माननीय योगी जी ने अभी सात जनवरी को भी हमारे धनगर अनुसूचित जाति के जाति प्रमाण पत्र बनाने का अंग्रेजी में शासनादेश जारी किया है और वो उन्होंने कहा है कि जो अधिकारी नहीं बना रहे उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाए। लेकिन हम डीएम साहब से मैं कई बार मिल चुका, मैंने कई पत्र भी लिखे और वो मैं तीन चार बार अभी मिल चुका, लेकिन माननीय योगी जी के जो जो शासनादेश है उसका भी अनुपालन जिलाधिकारी महोदय नहीं कर रहे हैं।
उनका कहना था कि कई बार प्रयास करने के बावजूद भी योगी आदित्यनाथ के शासनादेश को भी नजरअंदाज किया जा रहा है।
डीएम साहब ने यह कहा है कि आप मिलके हम पे पैसे नहीं हाईकोर्ट के कि मुझसे पच्चीस हजार रुपये ले जाओ, हाईकोर्ट चले जाओ, जब वो आदेश कर देगा तो मैं बनवा दूंगा। ये कोई अच्छी बात नहीं है। डीएम साहब ने यह कहा कि हमसे पच्चीस हजार रुपये ले जाओ और हाईकोर्ट चले जाओ। हर आदमी एक एक व्यक्ति जाएगा। मैंने आज बीसों जनपदों के आज वो जो धनगर के प्रमाण पत्र अभी जनवरी और फरवरी में बने वो भी दिए और उन्हें पेश भी किए, लेकिन सबको नजरअंदाज कर दिया। इसका मतलब यहाँ प्रशासन अच्छा काम नहीं कर रहा है। मेरी निगाह में तो जो माननीय योगी जी कह रहे हैं कि सबका साथ सबका विकास, ये कतई जमीनी स्तर पर नहीं है। किसानों के साथ भी अत्याचार हो रहा है, धनगरों के अत्याचार हो रहा है, और अगर यही हाल रहा तो हम यहाँ धनगर समाज यहाँ काफी संख्या में इकट्ठा होकर यहाँ आर पार की लड़ाई लड़ेगा और जल्दी लड़ेगा।
धनगर महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी धनगर का कहना था कि डीएम प्रभु एन सिंह ने हाईकोर्ट के आदेश आने के बाद धनगर समाज के सर्टिफिकेट जारी करने की बात कही है। इसी को लेकर धनगर महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी धनगर ने मांग पूरी न होने पर आर पार की लड़ाई लड़ने की बात कही। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।